dropshipping मतलब लाखों कमा रहे लोग इसका इस्तेमाल करके, और वो भी विदाउट इन्वेस्टमेंट। आज मैं dropshipping के बारे में ही आप सभी को बताने वाला हूं कि कैसे आप भी dropshipping का यूज करके लाखों कमा सकते हो बिना कुछ इन्वेस्ट किए। सो dropshipping है क्या, शुरू कैसे करना है, और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट, अर्निंग कैसे करते हैं, इससे छापना कैसे है, रहा नहीं जा रहा ना,
ए रहा नहीं जाता।
वेट कर लो। लेकिन आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूँ बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में, क्योंकि कई सारी वीडियोस मैंने यूट्यूब पर सर्च करके देखी dropshipping के ऊपर, लोगों ने इतना ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड करके बता रखा है कि मतलब कुछ कहने का नहीं। आज मैं लेकिन सिंपल लैंग्वेज में आपको समझाऊंगा कि एक बार में आपको फट से समझ में आएगा कि dropshipping है क्या। सबसे पहली चीज देखो, यहाँ पर बेसिक सा फंडा क्या है, कोई भी बिजनेस जब आप शुरू करते हो, कोई भी बिजनेस जब आप शुरू करने जाते हो तो सबसे पहले तो आपकी इन्वेस्टमेंट लगती है इन्वेंट्री के ऊपर, यानी कि आपको अच्छी खासी इन्वेंट्री अपने पास रखना पड़ता है। उसके बाद थोड़ा बहुत कैश में बैकअप आपको रखना पड़ेगा। उसके बाद आपका जो स्पेस है, जो आपका मतलब शॉप है या फिर फैक्ट्री है, वो मार्केट प्लेस के अंदर होनी चाहिए, तब जाके आपका बिजनेस चलता है, तब जाके बिजनेस रनिंग में आता है थोड़ा सा। लेकिन आपको अगर मैं कहूं कि ऐसा कुछ भी नहीं चाहिए तो, तो dropshipping एक इस प्रकार का बिजनेस मॉडल है कि आपको कुछ भी चीज़ में इन्वेस्ट नहीं करना, आपको किसी भी एक सिंगल चीज़ में भी इन्वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। यानी कि आपको इन्वेंट्री की ज़रूरत नहीं है, शॉप की ज़रूरत नहीं है, और ना ही आपको बैकअप रखने की ज़रूरत है। तो कुछ भी आपको नहीं चाहिए। dropshipping आप केवल अपने फ़ोन से स्टार्ट कर सकते हो। अगर फ़ोन में इंटरनेट कनेक्शन है, फ़ोन है आपके पास, बस शुरू हो जाएगा आपका dropshipping का बिजनेस और कमा सकते हो आप लाखों। लेकिन एक चीज़ की आपको वार्निंग पहले ही देता हूं कि 30 से 40 दिन आप कांस्टेंट जब मेहनत करोगे तो उसके बाद ये रिजल्ट देना आपको शुरू करता है। dropshipping आपको इंस्टेंटली रिजल्ट तो नहीं देने वाला। सो dropshipping का बिजनेस मॉडल अगर आपको सिंपल लैंग्वेज में समझाऊं तो लेट सपोज कोई होलसेलर है, होलसेलर है शूज़ का, और आप क्या करते हो, आप होलसेलर के पास चल के जाते हो, आप शूज़ के फोटोज़ वगैरह कलेक्ट करते हो, प्राइस कलेक्ट करते हो, आप प्राइस के ऊपर मार्जिन लगाते हो और डायरेक्ट पहुंच जाते हो बायर के पास। बायर के पास पहुंचने के बाद आप बायर को दिखाते हो कि ये प्रोडक्ट है हमारे पास। बायर आपके पास ऑर्डर जैसे ही प्लेस करता है, आपके पास इन्वेंट्री तो नहीं है, शॉप तो नहीं है, कुछ भी नहीं है। अब बायर आ कहाँ से रहा है ये भी मैं आपको बताऊंगा इसी वीडियो में, आगे वेट तो कर लो, सब चीज़ समझोगे। सो बायर ने जैसे ही ऑर्डर डाला, आपने इधर से सामान लिया, बीच में अपना मार्जिन फिट किया और सामने वाले को बेच दिया। बस ये सिंपल सा कॉन्सेप्ट है dropshipping का। अगर नहीं समझ में आया तो एक और बार समझा दूं। तो यहाँ पर एक होलसेलर है, होलसेलर से आपने कनेक्शन बना लिया कि जब भी मेरे को जरूरत पड़ेगी आप होलसेल प्राइस पे मेरे को प्रोडक्ट दोगे। बायर जब भी चल के आता है, बायर जैसे ही ऑर्डर प्लेस करता है, आप वहां से प्रोडक्ट उठाते हो, मार्जिन जोड़ते हो, बायर को सेल आउट कर देते हो। सिंपल सा इतना कॉन्सेप्ट है। बीच का मार्जिन आप खाते हो, बीच का कमीशन आप उठाते हो, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है dropshipping, इतनी सी चीज़ है। लेकिन अब dropshipping में बायर आएगा कहाँ से आपके पास है, क्योंकि फिजिकल आपके पास कोई अरेंजमेंट तो है नहीं कि बायर आपके पास आए, प्रोडक्ट देखे और फिर परचेज करे, ऐसा तो कुछ है नहीं। बायर को पता कैसे चलेगा कि आप प्रोडक्ट फलाना फलाना सेल कर रहे हो। ये सारी चीज़ें भी बोला ना आपको वीडियो में आगे क्लियर करूंगा, और वो भी बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में कि फटाफट से आपको समझ में आ जाए।
सबसे पहले क्या करना है आपको, देखो बायर सबसे बड़ी चीज़ होती है, मतलब सेल बहुत बड़ी चीज़ होती है। सेल अगर आपके पास है तो मतलब आप राजा हो। सेल लाने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले तो या तो आप अपना वेबसाइट बिल्ड कर दो, वेबसाइट बिल्ड नहीं कर सकते तो जितने भी फ्री वाले जगह है वहाँ पर जाके पेज बना लो। फेसबुक पे जाके आप पेज बना सकते हो, इंस्टाग्राम पे पेज बना सकते हो, व्हाट्सएप पे भी आप प्रोडक्ट लिस्ट कर सकते हो। यानी कि आपके पास लेट सपोज शूज़ का अगर कोई होलसेलर है, आप उससे शूज़ के पिक लेके आते हो, फोटोज़ वगैरह कलेक्ट करके लाते हो और उनसे प्राइस ले लेते हो। लेट सपोज कोई शू का फ़ोटो आपने लिया उनसे 500 उन्होंने प्राइस बताया, अब 500 पे आपने अपना मार्जिन जोड़ा, मार्जिन पे आपको advertisement cost plus shipping cost, ये दोनों चीज़ें जोड़ने के बाद आपको अपना मार्जिन डिसाइड करना है। दोनों चीज़ें चेक करके ही आपको मार्जिन सेट करना है। सो लेट सपोज 500 का प्रोडक्ट आया, 100 आपका मार्केटिंग कॉस्ट है और 100 आपका शिपिंग कॉस्ट है, 200 आप मान के चलो 700 का प्रोडक्ट आपको इन हाउस पड़ने वाला है वो, और 700 का प्रोडक्ट है तो 300 का आप उस पर मार्जिन ले लीजिए। 300 का मार्जिन आपने उस पर ले लिया तो वो प्रोडक्ट हो गया 1000 का। अब वो फोटो पे आपको 1000 मेंशन करके और उसके बाद वो प्रोडक्ट आपको सीधा अपलोड कर देना है अपने पेज पे या फिर अपने वेबसाइट पे, जहां मर्जी आप लिस्ट करना चाहते हो वहां पर जाके आप लिस्ट कर दीजिए। सो लिस्ट करने के बाद आपका काम खत्म नहीं होता। सबसे पहली चीज़ आपको क्लियर करूँ मैं, देखो नीच डिसाइड होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। नीच आपके पास होना चाहिए, कोई भी एक नीच पे आपको काम करना है। यानी कि अगर आप शूज़ डिसाइड करते हो तो शूज़ ही रखिए, फैशन कैटेगरी रखते हो कि ओवरऑल रखना है तो ओवरऑल आप रख सकते हैं, लेकिन मेन चीज़ है फुलफिलमेंट। फुलफिलमेंट में कमी ना आए, इस चीज़ का आपको बहुत खास ख्याल रखना है। और कस्टमर तक प्रोडक्ट कैसे पहुंचेगा ये भी बता रहा हूँ आपको, लेकिन कुछ कुछ बेसिक बेसिक चीज़ें बीच बीच में बताना ज़रूरी है। लाइक आपके पास नीच होना चाहिए। अब लेट सपोज अगर मैं शूज़ की बात करूँ तो आपको शूज़ का ही लिस्टिंग करना है, शूज़ के ही प्रोडक्ट आपको अपलोड करने हैं अपने पेज पे। सो, बड़े ध्यान से आपको एक पर्टिकुलर नीच पे काम करना है, एक पर्टिकुलर जो प्रोडक्ट का वर्टिकल है उसी वर्टिकल पे रह के आपको काम करना है, उसी में आपको ज़्यादा से ज़्यादा वैरायटी अरेंज करनी है। सो, इतनी सारी चीज़ें अगर आप समझ गए हो तो एक क्वेश्चन आपके मन में आ रहा होगा कि कस्टमर लेट सपोज फेसबुक से या इंस्टाग्राम से हमें अगर ऑर्डर करता है तो कस्टमर तक प्रोडक्ट जाएगा कहाँ से? हो सकता है कस्टमर कोलकाता का हो, आप, आप दिल्ली के अंदर हो, तो उस केस में कस्टमर तक प्रोडक्ट कैसे जाएगा? तो उस केस में देखो उस चीज़ के लिए भी तैयारी पहले कर लेनी है आपको। दैट आप होलसेलर, जिस भी होलसेलर से कनेक्ट करते हो उस होलसेलर से आपको रिक्वेस्ट करना है कि वो डायरेक्ट शिप करा दे कस्टमर के पास। यानी कि अगर वो शिप कराने के लिए राजी है तब तो बहुत बढ़िया, आपको कस्टमर के डिटेल होलसेलर को सेंड करना है। होलसेलर क्या करेगा, उसके एड्रेस तक वो प्रोडक्ट पहुंचा देगा और जो आपका मार्जिन है वो आपको मिल जाएगा। या तो इस तरीके से काम कर सकते हो, या तो दूसरा भी तरीका है यहाँ पर कि डायरेक्ट आप शिप रॉकेट पे जाके साइन अप कर लीजिए, शिप रॉकेट पे अकाउंट बना लीजिए, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई कॉस्टिंग नहीं लग रही है यहाँ पर। सो शिप रॉकेट पे आईडी बनाने के बाद आप वहाँ से प्रोडक्ट उठा के लाइए, जो भी ऑर्डर आपके पास आता है आप वहाँ से पेमेंट कलेक्ट करिए आगे से, या फिर अगर फुल पेमेंट कस्टमर नहीं देता है तो पार्शियल पेमेंट कलेक्ट कर लीजिए, लाइक टेन परसेंट ट्वेंटी परसेंट आपको कस्टमर से कलेक्ट कर लेना है। सो कलेक्ट करने के बाद आपको प्रोडक्ट उठा के लाना है और उठा के लाने के बाद जो कस्टमर का एड्रेस है शिप रॉकेट के थ्रू वहाँ पर आपको वो प्रोडक्ट का कुरियर अरेंज करा देना है कि मतलब आपके पास से कुरियर बॉय पिकअप करके ले जाएगा और वहाँ तक ड्रॉप हो जाएगा, उसके होम एड्रेस पे, वर्क एड्रेस पे, जहाँ मर्जी वो मंगाए वहाँ पर ड्रॉप हो जाएगा। अब इसमें कोई भी मंत्र आपको एक्स्ट्रा नहीं मानना। लेकिन इसके बाद एक और क्वेश्चन आप सभी के मन में डेफिनेटली आ रहा होगा कि डेली के डेली ऑर्डर हमारे पास आएंगे कहाँ से। देखो, ऑर्डर आएगा जब आपके फॉलोअर्स इंक्रीज होंगे तब। आपको पहले तो ध्यान देना है कि फॉलोअर्स आपके किसी भी प्रकार से इंक्रीज होते रहें, यानी कि आपको डेली पोस्ट करने, डेली नहीं तो कुछ ना कुछ पोस्ट करते रहिए उस पर। और पोस्ट करने के बाद आपको हैशटैग्स अच्छे यूज़ करने हैं, फॉलोज करने हैं, लोगों से कनेक्शन बनाने हैं, मतलब जितने ज़्यादा हो सके कनेक्शन बनाइए। या फिर आप एक और चीज़ भी कर सकते हो, स्टोरी वगैरह लगा के आप ऐड भी चला सकते हो, एडवर्टाइजमेंट का भी हेल्प ले सकते हो अपने फॉलोअर्स को गेन करने के लिए, यानी कि गूगल एड्स का भी हेल्प ले सकते हो आप, या फिर फेसबुक एड्स का भी हेल्प ले सकते हो। That is all upon you, आप किस चीज़ के थ्रू जाना चाहते हो, किस चीज़ की आपको नॉलेज है। सो इतनी सी ही चीज़ें करनी है अगर आपको dropshipping करना है तो। और साथ ही साथ एक से दो महीने के अंदर अंदर अगर आप अच्छे से काम करते हो, इस पर बिल्कुल ईमानदारी से काम करते हो, तो डेफिनेटली आपको रिजल्ट देने लगेगा। हो सकता है दस बीस तीस ऑर्डर आपको दूसरे महीने से ही मिलने लगे। और साथ ही साथ दस बीस तीस ऑर्डर का मतलब आप कैलकुलेट कर सकते हो अपने प्रोडक्ट के हिसाब से। फटाफट से नीच डिसाइड करिए और काम करना स्टार्ट कर लीजिए, क्योंकि कोई इन्वेस्टमेंट नहीं लग रही। लेकिन हाँ, एक इन्वेस्टमेंट जरूर है आपके टाइम की, आपके एफर्ट की, ये तो इन्वेस्टमेंट लगेगा ही लगेगा, इससे तो नहीं बच सकते खैर आप। इसके अलावा ये था आज का वीडियो, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर वीडियो आपके काम की रही है, वीडियो आपको पसंद आई है, तो वीडियो को कर दीजिए फटाफट से लाइक। वीडियो को लाइक करने इसलिए बोलूँ क्योंकि लाइक वाले सेक्शन में आपके रखा रहेगा, आपको दोबारा वीडियो देखने का मन करेगा तो लाइक वाले सेक्शन में एनी टाइम आपको मिल जाएगा। इसके अलावा नए हो चैनल पे तो चैनल को करो अभी के अभी सब्सक्राइब, वो लाल वाला सब्सक्राइब का बटन करो व्हाइट, और साथ वाला बेल आइकन भी कर लो हिट। और इसके अलावा मन में कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट कर दीजिए, क्योंकि आप सभी के कमेंट में पढ़ता भी हूँ, रिप्लाई भी करता हूँ, और साथ ही साथ जो कमेंट पे लगता है वीडियो भी बनाता हूँ। इसके अलावा मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पीस आउट।